जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 17 फरवरी 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डे टू डे के Current Affairs जो कि आपके आने वाले सभी exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपका exam BANKING का हो, रेलवे का हो, एचपीएसएससी का हो, एचपी पुलिस का हो, इन सभी के लिए हमारे डेली के Current Affairs आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको दिलवा सकता है 100% श्योर सक्सेस। आप अपनी तैयारी इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। ये कोर्स आपको कवर करवाएगा आपके सभी स्टेट और सेंटर गवर्नमेंट exam को। सो 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज़रूर ज्वाइन करें Vijaypath Defence Education में। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में, जो कि आपके लिए रहेगा मिशन 2021। हमारा एमटीएस 2021 के लिए भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, काफ़ी यूज़फुल रहेगा आपके लिए बैच, जो कि आपको दिलवा सकता है 100% सक्सेस। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, आयुष्मान भारत योजना के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो भारत सरकार की एक काफ़ी महत्वपूर्ण हेल्थ सर्विस है, हेल्थ रिलेटेड एक एक ये हमारी एक योजना है, स्कीम है, जिसका नाम है आयुष्मान भारत। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि कब आयुष्मान भारत जो है ये स्टार्ट की गई थी और इसके नए सीईओ बनाए गए हैं, उनका नाम है R S Sharma. Most important question है। हिमाचल प्रदेश में भी आयुष्मान भारत के ही रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट योजना है जिसका नाम है हिम केयर योजना। ऐसे व्यक्ति जो आयुष्मान भारत के अंडर नहीं आते हैं उनके लिए हिमाचल प्रदेश सरकार की तरफ से हिम केयर योजना स्टार्ट की गई है। नेक्स्ट वन है, स्पष्ट कुष्ठ जागरूकता अभियान की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो हाल ही में ये स्पष्ट कुष्ठ जागरूकता अभियान की स्टार्ट की गई है कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, हाल ही में भारत अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेला के आठवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया है? तो भारत के अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेला का जो आठवां संस्करण हुआ है उसका उद्घाटन किया गया है स्मृति ईरानी के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कमेंट में बताना है कि स्मृति ईरानी जी के पास, ये केंद्रीय मंत्री हैं, इनके पास कौन सा डिपार्टमेंट मोदी सरकार द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट वन है, हाल ही में आईएएस अधिकारी राजीव रंजन को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो एक हमारे आईएएस अधिकारी हैं राजीव रंजन, उनको तमिलनाडु का नया मुख्य सचिव बनाया गया है। इस टाइप के क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे Current Affairs के लिए। नेक्स्ट वन है, आरबीआई ने हाल ही में किस राज्य में स्थित शिवम सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो आरबीआई जो कि हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, जिसका हेड ऑफिस मुंबई में है, उसने महाराष्ट्र में एक स्थित बैंक है शिवम सहकारी बैंक, उसका लाइसेंस को रद्द कर दिया है। अगर कोई टर्म एंड कंडीशन आरबीआई के द्वारा जो इनकी गाइडलाइन है, अगर उनको कोई बैंक फॉलो नहीं करता है तो आरबीआई उसका लाइसेंस जो है वो रद्द कर सकता है। और इसी कारण जो है वो शिवम सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट वन है, किस देश ने एक साल के आपातकाल की घोषणा की है? तो ऐसा कौन सा देश है जिसने हाल ही में एक आपातकाल की घोषणा की है जो कि एक साल के लिए रहेगा, और वो है हमारा म्यांमार। म्यांमार का पुराने नाम की बात करें तो इसका पुराना नाम है हमारा बर्मा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आज़ादी के बाद पहला पेपरलेस बजट किसने पेश किया है? तो आज़ादी के बाद मतलब कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहली बार भारत में पेपरलेस बजट पेश हुआ है और उसको पेश करने वाली प्रथम महिला है जिनका नाम है निर्मला सीतारमन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि वर्तमान में भारत के फाइनेंस मिनिस्टर हैं। राज्य वित्त मंत्री की बात करें तो उनका नाम है अनुराग ठाकुर। हिमाचल के डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर से बिलोंग करते हैं और इस बार पहली बार पेपरलेस बजट जो है वो भारत सरकार के द्वारा पेश किया गया है। अगर ईयर की बात करें तो 2021 का जो बजट है वो भारत सरकार के द्वारा पहली बार पेपरलेस बजट पेश किया गया है निर्मला सीतारमन जी के द्वारा। नेक्स्ट वन है, सरकार ने बीमा में एफडीआई की सीमा को 49% से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो हाल ही में सरकार के द्वारा एफडीआई की लिमिट को 49 से इंक्रीज करके 74 कर दिया गया है। नेक्स्ट वन है, भारतीय तट रक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो इंडियन कोस्ट गार्ड डे जो है ये पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है 1 फरवरी को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, भारत में राष्ट्रीय पोलियो प्रतिरक्षण कार्यक्रम की शुरुआत किसने की है? तो हाल ही में भारत के द्वारा राष्ट्रीय पोलियो प्रतिरक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की गई है रामनाथ कोविंद जी के द्वारा, जो कि भारत के वर्तमान के राष्ट्रपति हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, जिसमें डे टू डे के करंट अफेयर, साथ में पीडीएफ्स, एचपी पुलिस जी के नोट्स और साथ में आपको करंट अफेयर और जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा एमटीएस और एचपी पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसको आप Vijaypath Defence Education में ज्वाइन कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।